Hello friends, welcome to Knowledge Zoom. Pratiyogita darpan के जून 2024 के संस्करण के टॉप इंपॉर्टेंट 100 MCQs के वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में हम जो पॉइंट्स कवर करने वाले हैं पीडी के, इसमें international current affair, national current affair, sports current affair, awards, global indexes, space, appointments, books and authors, days and themes, योजनाएं, फेमस पर्सनालिटीज और साइंस टेक्नोलॉजी ऐप्स और पोर्टल्स, इन सभी को हम पॉइंट्स को कवर करने वाले हैं। हमारा जो ये वीडियो रहने वाला है यह 1 अप्रैल 2024 से लेकर 7 मई 2024 तक का करंट अफेयर कवर करने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे जब भी हमारा कोई वीडियो अपलोड होगा उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाया करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। आप भी अपना आंसर साथ साथ में गैस करते चल सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र महिला अधिकार और लैंगिक समानता मंच के 69वें सत्र का अध्यक्ष किस देश को नियुक्त किया गया है? आंसर राइट है यहाँ पर ऑप्शन डी, सऊदी अरब। महिलाओं की स्थिति पर संयुक्त राष्ट्र आयोग ने सर्वसम्मति से सऊदी अरब को वर्ष 2025 में अपने 69वें सत्र का अध्यक्ष नियुक्त किया है। संयुक्त राष्ट्र में सऊदी राजदूत अब्दुल अजीज अल वासिल को अध्यक्ष चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का समापन समारोह का आयोजन कहाँ किया गया था? अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष यानी कि इंटरनेशनल मिलेट ईयर IMY 2023 का जो समापन समारोह है इसका आयोजन किया गया था। राइट आंसर है यहाँ पर ऑप्शन बी, रोम। खाद्य और कृषि संगठन ने अपने मुख्यालय रोम, इटली में अंतर्राष्ट्रीय बाजरा वर्ष 2023 का समापन समारोह का आयोजन किया है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट्स 2023 इसका समापन समारोह रखा गया था रोम, इटली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया के द्वारा हाल ही में किसे पुरुष वर्ग में वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी नामित किया गया है 2023 के लिए हॉकी इंडिया के द्वारा? आंसर राइट है ऑप्शन बी, हार्दिक सिंह। हार्दिक सिंह और सलीमा टेटे को सिक्स यानी कि छठे वार्षिक हॉकी इंडिया अवार्ड्स में क्रमशः पुरुष वर्ग में और सलीमा टेटे को महिला वर्ग में 2023 के लिए वर्ष का सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी नामित किया गया है। यहाँ पर यह हार्दिक सिंह है और यह है सलीमा टेटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में निम्न में से किस राज्य के बिहू ढोल को जीआई टैग दिया गया है? बिहू ढोल को जीआई टैग दिया गया है। आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर डी, असम। असम के असमिया बिहू ढोल और जापी सहित 19 पारंपरिक उत्पादों को प्रतिष्ठित भौगोलिक संकेत यानी जीआई टैग प्रदान किया गया है। यह है बिहू ढोल जो कि असम का जीआई टैग प्राप्त उत्पाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेरिस ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली भारतीय भारोत्तोलक खिलाड़ी कौन बनी है? इस साल के लिए जो पेरिस ओलंपिक होने वाले हैं जून से लेकर पेरिस में शुरू होने वाले हैं, उसमें भारोत्तोलन में कौन सी महिला खिलाड़ी ने अपना क्वालिफाई किया है? राइट आंसर इसका है क्वेश्चन, इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C, Mirabai Chanu. Tokyo Olympic की रजत पदक विजेता मीराबाई चानू ने थाईलैंड के फुकेत में विश्व कप में सफलतापूर्वक प्रतिस्पर्धा करने के बाद इस वर्ष पेरिस ओलंपिक में होने वाले ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने वाली एकमात्र भारतीय भारोत्तोलक बन गई हैं। अगला क्वेश्चन है, 19वें एससीओ सुरक्षा परिषद की बैठक किसकी अध्यक्षता में की गई है? एससीओ सिक्योरिटी काउंसिल की जो बैठक बैठक की गई थी 19वीं, किसकी अध्यक्षता में यह बैठक का आयोजन किया गया था? तो आंसर यहाँ पर राइट है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा। कजाकिस्तान की अध्यक्षता में इस 19वीं एससीओ सुरक्षा परिषद की बैठक का आयोजन किया गया था। इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं, 2 से लेकर 3 अप्रैल 2024 को शंघाई सहयोग संगठन के सदस्य देशों की सुरक्षा परिषद के सचिवों की 19वीं वार्षिक बैठक का आयोजन कजाकिस्तान के अस्ताना में किया गया था। कजाकिस्तान के अस्ताना में 29 मार्च 2023 को भारत ने नई दिल्ली में एससीओ सदस्य देशों के सुरक्षा परिषद सचिवों की 18वीं बैठक की अध्यक्षता की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी के अनुसार विश्व में डोप उल्लंघन करने वाला शीर्ष देश कौन सा है? वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी के द्वारा भारत को यहाँ पर बताया गया है सबसे ज़्यादा डोप उल्लंघन करने वाला देश। विश्व डोपिंग रोधी एजेंसी वाडा के द्वारा वो 2022 के परीक्षण आंकड़ों के अनुसार भारत डोप्ड अपराधियों के उच्चतम प्रतिशत वाले देशों में पहले स्थान पर है। भारतीयों के कुल एकत्रित नमूनों में से 127 भारतीय एथलीटों को प्रतिबंधित पदार्थों का उपयोग करते हुए यहाँ पर पकड़ा गया था। अगला क्वेश्चन है, भारत की समुद्री सुरक्षा एजेंसियों ने तटीय सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का आयोजन कहाँ पर किया था? सागर कवच, आंसर राइट है ऑप्शन सी लक्षद्वीप। 1 से लेकर 2 अप्रैल तक भारत की सभी समुद्री सुरक्षा एजेंसियों को शामिल करते हुए 2 दिवसीय समुद्री सुरक्षा अभ्यास सागर कवच का आयोजन लक्षद्वीप समूह में किया गया था। 2 days coastal security exercise Sagar Kavach Lakshadweep. Okay, next question, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी के लेखक कौन हैं? द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी के लेखक कौन हैं? आंसर राइट है ऑप्शन ए सैम पित्रोदा। प्रसिद्ध लेखक सैम पित्रोदा ने द आइडिया ऑफ डेमोक्रेसी नामक एक नई पुस्तक लिखी है जो भारत और संयुक्त राज्य अमेरिका जैसे देशों में लोकतंत्र की वर्तमान स्थिति और इसकी संभावित चुनौतियों को पता लगाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में विश्व साइबर अपराध सूचकांक वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स में भारत को कौन सा स्थान मिला है? वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स में भारत को स्थान मिला है 10वां।
ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय के नेतृत्व में तैयार की गई विश्व साइबर अपराध सूचकांक के अनुसार रूस और यूक्रेन को साइबर अपराध के संबंध में क्रमशः पहला और दूसरा स्थान मिला है। इसके बाद भारत यहाँ पर दसवें स्थान पर है विश्व साइबर अपराध सूचकांक 2024। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कृत्रिम बारिश के कारण कहाँ पर बाढ़ का प्रकोप देखा गया था? आर्टिफिशियल रेन की वजह से कहाँ पर बाढ़ का प्रकोप देखा गया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, यूएई। संयुक्त अरब अमीरात अभूतपूर्व बारिश की चपेट में हाल ही में आया था। पिछले कुछ दिनों में ही पूरे वर्ष में होने वाली बारिश से ज़्यादा बारिश यहाँ पर देखी गई थी। अगला क्वेश्चन है, लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार, आंसर राइट यहाँ पर है option A, Amitabh Bachchan. Hindi cinema के अभिनेता अमिताभ बच्चन को इस वर्ष होने वाले तीसरे लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार से सम्मानित इनको किया गया है। नेक्स्ट, हाल ही में भारत के नौसेना प्रमुख के पद पर किसे नियुक्त किया गया है? भारत के नए नौसेना प्रमुख कौन बने हैं? आंसर राइट है option A, Dinesh Kumar Tripathi. Vice admiral Dinesh Kumar Tripathi नए नौसेना प्रमुख का पदभार उन्होंने संभाला है। उन्होंने निवर्तमान नौसेना प्रमुख एडमिरल आर हरि कुमार का स्थान लिया है, जो 30 अप्रैल 2024 को सेवानिवृत्त हो गए थे। अब भारतीय नौसेना के प्रमुख हैं दिनेश कुमार त्रिपाठी। नेक्स्ट, हाल ही में पृथ्वी दिवस 2024 कब मनाया गया है? वर्ल्ड अर्थ डे 2024 कब मनाया गया है? ये मनाया गया है, राइट आंसर है ऑप्शन डी, 22 अप्रैल को। विश्व पृथ्वी दिवस प्रतिवर्ष 22 अप्रैल को मनाया जाता है, जिसे अंतर्राष्ट्रीय मातृ पृथ्वी दिवस के रूप में भी जाना जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस 2024 का थीम रखी गई थी ग्रह बनाम प्लास्टिक। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, वैश्विक सैन्य खर्च के मामले पर सिपरी ने जो रिपोर्ट जारी की है उसमें उसके अनुसार 2023 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? वैश्विक सैन्य खर्चे पे, यानी कि ग्लोबल मिलिट्री एक्सपेंडिचर की जो सूची है उसमें भारत कौन से स्थान पर आता है 2023 के अनुसार? आंसर राइट है ऑप्शन डी, भारत यहाँ पर चौथे स्थान पर है। सिपरी, जिसका पूरा नाम हो जाता है Stockholm International Peace Research Institute, की नवीनतम रिपोर्ट में 2023 में वैश्विक सैन्य व्यय में 6.8% की वृद्धि हुई है। संयुक्त अरब संयुक्त राज्य अमेरिका पहले स्थान पर है, चीन दूसरे स्थान पर है और रूस तीसरे स्थान पर है। इसके बाद भारत 2023 में रक्षा के लिए सैन्य खर्च के मामले में चौथे स्थान पर है भारत।
नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? जो कि ओम आकार का मंदिर होगा, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, भारत के राजस्थान राज्य में होगा यह मंदिर। विश्व के पहले ओम आकार के मंदिर का उद्घाटन राजस्थान राज्य के पाली जिले में जाडन गांव में किया गया। स्क्रीन पर आप फोटो देख सकते हैं इस ओम आकार के मंदिर का। नेक्स्ट, हाल ही में 900 वर्ष पुराने चालुक्य शिलालेख की खोज कहां पर की गई है? चालुक्य शिलालेख जो कि 900 वर्ष पुराना बताया जा रहा है, इसकी खोज की गई है तेलंगाना राज्य में। कल्याण चालुक्य राजवंश का एक 900 वर्ष पुराना कन्नड़ शिलालेख तेलंगाना के महबूबनगर जिले के जड़चेरला मंडल के एक मंदिर शहर गंगापुरम में पूरी तरह से उपेक्षा की स्थिति में पाया गया, खोजा गया है। यह शिलालेख चौड़मा मंदिर के पास एक टैंक बांध पर उपेक्षित पड़ा हुआ पाया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया है? फर्स्ट न्यूक्लियर एनर्जी समिट आयोजन 2024 में कहां किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, ब्रुसेल्स। मार्च 2024 में 34 देशों के नेता ब्रुसेल्स बेल्जियम में पहले परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन के लिए एकत्रित हुए थे। शिखर सम्मेलन में शुद्ध शून्य उत्सर्जन तक पहुंचने और सतत विकास को बढ़ावा देने के लिए परमाणु ऊर्जा का उपयोग के ऊपर चर्चा की गई थी। यह पहला परमाणु ऊर्जा शिखर सम्मेलन था जो ब्रुसेल्स बेल्जियम में आयोजित किया गया था। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल में 150 मैच खेलने की उपलब्धि हासिल करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बने हैं? आंसर राइट है ऑप्शन डी, भारतीय फुटबॉल खिलाड़ी सुनील छेत्री। सुनील छेत्री 150 से अधिक अंतर्राष्ट्रीय फुटबॉल मैच खेलने वाले विश्व के आठवें खिलाड़ी बने हैं, जबकि पहले भारतीय फुटबॉलर भी बने हैं। इस सूची में पुर्तगाल के क्रिस्टियानो रोनाल्डो 205 अंतर्राष्ट्रीय मैचों के साथ पहले स्थान पर हैं। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी एनआईए के महानिदेशक कौन बने हैं? नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के महानिदेशक कौन बने हैं? आंसर राइट है option B, Sadanand Vasant. Maharashtra cadre के 1990 बैच के प्रतिष्ठित आईपीएस अधिकारी सदानंद दाते को आईएनए का महानिदेशक नियुक्त किया गया है। इकतीस मार्च 2024 को सेवानिवृत्त हुए निवर्तमान एनआईए प्रमुख दिनकर गुप्ता का स्थान इन्होंने लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा POEM three मिशन का संबंध किस अंतरिक्ष एजेंसी से है? POEM three आंसर राइट है भारतीय स्पेस एजेंसी इसरो। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने घोषणा की है कि उसका PSLV orbital experimental module three POEM three कक्षा में कोई मलबा छोड़े बिना पृथ्वी के वायुमंडल में फिर से प्रवेश कर गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चीन स्थित विश्व बिलियर्ड्स संग्रहालय में किसे बिलियर्ड्स हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है भारत के लिए? Billiards hall of fame. Answer right है ऑप्शन बी पंकज आडवाणी। भारतीय खिलाड़ी पंकज आडवाणी ने चीन के शांगराओ शहर में विश्व बिलियर्ड्स संग्रहालय में हॉल ऑफ फेम में शामिल होकर अपने शानदार कैरियर में एक और उपलब्धि हासिल कर ली है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मदरसा शिक्षा अधिनियम 2024 को किस उच्च न्यायालय ने असंवैधानिक घोषित किया है? मदरसा शिक्षा अधिनियम 2004। आंसर राइट है ऑप्शन डी इलाहाबाद उच्च न्यायालय। इलाहाबाद हाईकोर्ट की लखनऊ बेंच ने UP board of Madrasa education act 2004 को असंवैधानिक घोषित कर दिया है। अदालत ने फैसला सुना है कि यह अधिनियम धर्मनिरपेक्षता के सिद्धांत के साथ साथ संविधान के अनुच्छेद 14, 21, 21 ए सहित कई अनुच्छेदों का उल्लंघन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2024 वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी डे 2024 कब मनाया गया है? यह मनाया जाता है प्रतिवर्ष 26 अप्रैल को। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2024 26 अप्रैल 2024 को मनाया गया था। विश्व बौद्धिक संपदा दिवस 2024 की थीम रखी गई थी आईपी और एसडीजी, नवाचार और रचनात्मकता के साथ हमारे सामान्य भविष्य का निर्माण करना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दिवंगत हुए सुधीर कक्कड़ का संबंध किस क्षेत्र से है? सुधीर कक्कड़, इनका संबंध है मनोविज्ञान से, साइकोलॉजी। प्रसिद्ध लेखक, सांस्कृतिक आलोचक और भारतीय मनोविज्ञान के जनक सुधीर कक्कड़ का पिचासी वर्ष की आयु में निधन हो गया है। उन्हें कई पुरस्कार और प्रशंसा मिली है, जिसमें कॉर्डिनर अवार्ड कोलंबिया विश्वविद्यालय, ऑर्डर ऑफ मेरिट जर्मनी सर्वोच्च पुरस्कार इसमें शामिल है। सुधीर कक्कड़ मनोविज्ञान। नेक्स्ट, हाल ही में वर्ष 2024 में आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप का ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया है? 2024 में जून में होने वाले ICC T twenty world cup के ब्रांड एम्बेसडर कौन बने हैं? राइट आंसर है महान धावक उसेन बोल्ट। महान जमैका धावक उसेन बोल्ट को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद ने आईसीसी ने नौवें आईसीसी पुरुष टी ट्वेंटी विश्व कप के लिए राजदूत के रूप में नामित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतलज जल विद्युत निगम ने भारत के पहले बहुउद्देशीय ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट का उद्घाटन कहां पर किया है?
Answer right option C, Himachal Pradesh. Sutlej limited ने हिमाचल प्रदेश के डाकड़ी में 1500 मेगावाट के Nathpa Dakri hydro power station में भारत के पहले बहुउद्देशीय ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट के उद्घाटन के साथ यह महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल की है हिमाचल प्रदेश के डाकड़ी में। नेक्स्ट, विश्व मलेरिया दिवस 2024 कब मनाया गया? वर्ल्ड मलेरिया डे 2024 कब मनाया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी, 25 अप्रैल को मनाया जाता है विश्व मलेरिया दिवस। प्रतिवर्ष 25 अप्रैल को विश्व मलेरिया दिवस के रूप में मनाया जाता है। मलेरिया डे 2024 की थीम इस बार accelerating the fight against malaria for a more equitable world, ये थीम इसकी रखी गई थी। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस 2024 कब मनाया गया है? नेशनल पंचायती राज डे 2024 यह मनाया गया है 24 अप्रैल को। भारत में पंचायती राज मंत्रालय प्रतिवर्ष 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के रूप में मनाता है। इसी दिन उन्नीस सौ सत्तानवे में तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम लागू किया गया था, 24 अप्रैल उन्नीस सौ सत्तानवे को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Laureus world sports women of the year के पुरस्कार से सम्मानित होने वाली पहली महिला फुटबॉलर कौन बनी है? Laureus world sportsman of the year पहली महिला यहाँ पर फुटबॉलर बनी है। राइट आंसर है option C, Aitana Bonmati. Madrid में आयोजित प्रतिष्ठित 2024 लॉरियस स्पोर्ट्स अवार्ड समारोह के विश्व के सर्वश्रेष्ठ एथलीटों और उनको उल्लेखनीय उपलब्धियों को एक भव्य उत्सव यहाँ पर रखा गया था। इस दौरान स्पेन के विश्व कप विजेता फुटबॉल स्टार और बार्सिलोना और स्पेनिश राष्ट्रीय टीम की फुटबॉल खिलाड़ी एताना बोनमाती यहाँ पर लॉरियस वर्ल्ड स्पोर्ट्स अवार्ड्स में पहली महिला फुटबॉलर बनी है जो इस अवार्ड को जीता है। ओके, अगला क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी कहाँ प्रारंभ की गई है? India's first, India's largest climate clock कहाँ पर लॉन्च की गई है? आंसर है राइट ऑप्शन सी, नई दिल्ली। वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद ने पृथ्वी दिवस समारोह के एक भाग के रूप में रफी मार्ग नई दिल्ली में सी एस I R मुख्यालय भवन में भारत की सबसे बड़ी जलवायु घड़ी स्थापित और सक्रिय की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में आर्यभट्ट पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? आर्यभट्ट पुरस्कार, आंसर राइट यहाँ पर है option C, Pavuluri Subbarao. Anant technology के संस्थापक और अध्यक्ष पावलूरी सुब्बाराव को एरोनॉटिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया द्वारा प्रतिष्ठित आर्यभट्ट पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में किसे असंवैधानिक अधिकार घोषित किया है? असंवि सुप्रीम कोर्ट ने किसे संवैधानिक अधिकार घोषित किया है? यहाँ पर आंसर राइट है यहाँ पर option A, child care leave. हाल ही में सुप्रीम कोर्ट के एक ऐतिहासिक फैसले में घोषणा की गई है कि अनिवार्य 180 दिन के मातृत्व अवकाश के साथ साथ दो वर्ष के चाइल्ड केयर लीव महिला कर्मचारियों के लिए अब एक संवैधानिक अधिकार होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंडमान निकोबार के किस आदिवासी समूह ने पहली बार लोकसभा 2024 के लिए मतदान किया है? उस जनजाति का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, शोम्पेन। पहली बार देश में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह में से एक शोम्पेन के सदस्यों ने, जो ग्रेट निकोबार द्वीप के घने उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों में रहते हैं, ने अंडमान और निकोबार लोकसभा क्षेत्र में अपना पहला वोट डालकर चुनाव प्रक्रिया में भाग लिया है। अगला क्वेश्चन है, पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित रेजवाना चौधरी का संबंध किस देश से है? रेजवाना चौधरी, आंसर राइट है ऑप्शन सी, बांग्लादेश। प्रसिद्ध बांग्लादेशी गायिका रेवाना चौधरी बान्या, जिनका पूरा नाम है रेवाना चौधरी बान्या, को प्रतिष्ठित पद्मश्री पुरस्कार दिया गया है। भारत के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने नई दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में आयोजित नागरिक अलंकरण समारोह में वर्ष 2024 के लिए पद्म विभूषण, पद्म भूषण एवं पद्मश्री पुरस्कार प्रदान किए गए, जिसमें बांग्लादेशी गायिका रेवाना चौधरी बानिया को दिया गया था Padmashri award. Okay, next question, हाल ही में हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड को चांदी उत्पादन में वैश्विक स्तर पर कौन सा स्थान मिला है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, तीसरा। वर्ल्ड सिल्वर सर्वे 2024 में बताया गया है कि जिंक, सीसा और चांदी कारोबार में वेदांता समूह की कंपनी हिंदुस्तान जिंक लिमिटेड वैश्विक स्तर पर तीसरे सबसे बड़ी चांदी उत्पादक कंपनी बन गई है। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया गया था? नेशनल सिविल सर्विस डे कब मनाया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर डी, 21 अप्रैल। भारत में प्रतिवर्ष 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के तौर पर मनाया जाता है। वर्ष 2006 से 21 अप्रैल को राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में फिलिस्तीन को संयुक्त राष्ट्र का पूर्ण सदस्य बनाने वाले प्रस्ताव पर किस देश ने वीटो कर दिया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी, यूएसए। संयुक्त राज्य अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यानी यूएन काउंसिल है, यहाँ पर सिक्योरिटी काउंसिल है, उसके प्रस्ताव पर वीटो कर दिया है, जिसमें फिलिस्तीन के लिए संयुक्त राष्ट्र की पूर्ण सदस्यता का मार्ग प्रस्तुत हो रहा था, लेकिन यूएसए ने इस प्रस्ताव पर वीटो कर दिया है। अगला क्वेश्चन है, पीएम नरेंद्र मोदी ने 2550वें भगवान महावीर निर्वाण महोत्सव का उद्घाटन कहाँ पर किया है? 2550वें भगवान महावीर के निर्वाण महोत्सव, तो आंसर इसका राइट है ऑप्शन डी, नई दिल्ली।
21 अप्रैल 2024 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने महावीर जयंती के शुभ अवसर पर नई दिल्ली के भारत मंडपम में 2550वें भगवान महावीर निर्वाण महोत्सव का उद्घाटन किया है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में वित्तीय वर्ष 2023-24 में भारत का शीर्ष इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात राज्य कौन सा रहा? शीर्ष निर्यात इलेक्ट्रॉनिक निर्यात राज्य कौन सा रहा था? आंसर राइट है ऑप्शन डी तमिलनाडु। तमिलनाडु ने वित्तीय वर्ष 2023-24 में इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात में रिकॉर्ड तोड़ 9.56 बिलियन डॉलर हासिल किए हैं। यह इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात की कुल राष्ट्रीय हिस्सेदारी का लगभग 35% है, यानी 33%। नेक्स्ट क्वेश्चन, माउंट रुआंग ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ था जो किस देश में स्थित है? माउंट रुआंग ज्वालामुखी। आंसर राइट है ऑप्शन बी इंडोनेशिया। 16 अप्रैल 2024 को इंडोनेशिया के उत्तरी सुलावेसी प्रांत में स्थित माउंट रुआंग ज्वालामुखी में भयंकर विस्फोट हुआ था। वहीं 17 अप्रैल को इस इलाके में लगातार चार धमाके हुए थे। तो यहाँ पर चर्चा में रहा था माउंट रुआंग जो कि इंडोनेशिया में स्थित है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में जीआई टैग प्राप्त तिरंगा बर्फी और धलुआ मूर्ति धातु शिल्प का संबंध किससे है? आंसर राइट है ऑप्शन सी वाराणसी। 16 अप्रैल 2024 को भारत की आज़ादी से जुड़ी वाराणसी की तिरंगा बर्फी को जीआई टैग मिला है। इसके अलावा वाराणसी की ओर उत्पाद धलुआ मूर्ति मेटल कास्टिंग क्राफ्ट को भी जीआई टैग दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जनरल मनोज पांडे ने किस देश में हाईटेक आईटी लैब का उद्घाटन किया है? आंसर राइट है ऑप्शन सी उज्बेकिस्तान। 15 से लेकर 18 अप्रैल 2024 तक अपनी उज्बेकिस्तान यात्रा के दौरान सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने उज्बेकिस्तान के सशस्त्र बल अकादमी में एक अत्याधुनिक आईटी प्रयोगशाला का उद्घाटन करके भारत और उज्बेकिस्तान के बीच द्विपक्षीय रक्षा सहयोग में एक मील का पत्थर यहाँ पर चिन्हित किया है उज्बेकिस्तान में। अगला क्वेश्चन है, एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहाँ पर किया गया था? एशियन रेसलिंग चैंपियनशिप 2024 इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? आंसर राइट है ऑप्शन सी किर्गिस्तान। भारतीय पहलवानों ने किर्गिस्तान के बिश्केक में आयोजित एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप में 2024 के समापन में 9 पदकों के साथ किया समापन, जिसमें 4 रजत मिले हैं और 5 कांस्य पदक इसमें शामिल रहे थे। इस एशियाई कुश्ती चैंपियनशिप 2024 का आयोजन किर्गिस्तान के बिश्केक में किया गया था। अगला क्वेश्चन है, यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के प्रोबा 3 मिशन को कौन सी अंतरिक्ष एजेंसी लॉन्च करेगी? आंसर राइट है ऑप्शन बी इसरो।
इसरो सितंबर 2024 में यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी के प्रोबा थ्री मिशन को अपने PSLV XL rocket से लॉन्च करेगा। प्रोबा थ्री मिशन में दो उपग्रह मिलकर 144 मीटर लंबा उपकरण लगाएंगे, जिसे सोलर कोरोनाग्राफ के नाम से जाना जाएगा। प्रोबा थ्री मिशन को लॉन्च करेगा इसरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व विरासत दिवस 2024 वर्ल्ड हेरिटेज डे 2024 कब मनाया गया है? विश्व विरासत दिवस ये मनाया गया है 18 अप्रैल को। विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल को पूरे विश्व में मनाया जाता है। इस साल विश्व विरासत दिवस की थीम रखी गई थी विविधता की खोज और अनुभव करना, यानी कि डिस्कवर एंड एक्सपीरियंस डाइवर्सिटी। इस दिन को स्मारक और स्थलों के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, हाल ही में दो दशक बाद प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने की घोषणा करने वाले ली हिसियन लूंग का संबंध है किस देश से है? ऑप्शन सी राइट है, सिंगापुर। दो दशकों तक सिंगापुर का नेतृत्व करने के बाद प्रधानमंत्री ली हिसियन लूंग 15 मई 2024 को पद छोड़ देंगे। अगला क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर कौन बने हैं? टी ट्वेंटी क्रिकेट में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बने हैं। ऑप्शन डी राइट है, रोहित शर्मा। भारत और मुंबई इंडियंस के बल्लेबाज रोहित शर्मा टी ट्वेंटी में 500 छक्के लगाने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ग्लोबल फॉरेस्ट वॉच की रिपोर्ट के अनुसार वर्ष 2001 से लेकर 2023 के बीच में सर्वाधिक वृक्ष आवरण की हानि किस राज्य में हुई है? आंसर राइट है option C, Assam. Global forest watch monitoring project के नवीनतम आंकड़ों के अनुसार वर्ष 2000 के बाद से भारत में 2.33 बिलियन हेक्टेयर मिलियन हेक्टेयर वृक्ष आवरण कम हो गया है। असम में औसतन छियासठ हज़ार हेक्टेयर की तुलना में तीन लाख चौबीस हज़ार हेक्टेयर में सबसे अधिक वृक्षों का नुकसान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का सबसे सख्त धूम्रपान निषेध विधेयक किस देश ने पारित किया है? World strictest smoking ban legislation किस देश ने पारित किया है? आंसर राइट है ऑप्शन बी, ब्रिटेन। ब्रिटिश सरकार की ऐतिहासिक धूम्रपान प्रतिबंध योजना, जिसका उद्देश्य युवाओं को धूम्रपान करने से रोकना है, यह आधुनिक ब्रिटेन की पहली धूम्रपान मुक्त पीढ़ी तैयार करेगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सूर्य तिलक की एक दुर्लभ घटना कहाँ पर हुई थी? सूर्य तिलक, आंसर राइट है भगवान रामलला मंदिर। लेखिका।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेना ने संयुक्त सैन्य अभ्यास डस्टलिक किस देश के साथ किया है? डस्टलिक नामक एक जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज किस देश के साथ आयोजित की गई भारत के द्वारा? आंसर राइट है इसका ऑप्शन नंबर बी, उज्बेकिस्तान। 15 से लेकर 28 अप्रैल 2024 तक भारत उज्बेकिस्तान संयुक्त सेना अभ्यास डस्टलिक का पांचवा संस्करण उज्बेकिस्तान के टर्मेज जिले में आयोजित किया गया था, डस्टलिक 2024। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती कब मनाई गई है? अप्रैल 2024 में। आंसर राइट है ऑप्शन नंबर सी, 14 अप्रैल को मनाई गई है बाबा साहेब अंबेडकर की जयंती। बाबा साहेब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म 14 अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे को हुआ था। प्रतिवर्ष 14 अप्रैल को डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर की जयंती मनाई जाती है। डॉक्टर बाबा साहब अंबेडकर सूबेदार राजकीय मालोजी सकपाल के पुत्र थे, जो ब्रिटिश सेना में सूबेदार थे। Okay, next question, T twenty अंतर्राष्ट्रीय में मैच में एक ओवर में छह छक्के लगाने वाले दीपेंद्र सिंह एरी का संबंध किस देश से है? दीपेंद्र सिंह एरी, आंसर राइट है ऑप्शन ए, नेपाल। नेपाल के खिलाड़ी दीपेंद्र सिंह एरी ने एक ओवर में छह छक्के लगाकर टी ट्वेंटी अंतर्राष्ट्रीय में यह उपलब्धि हासिल करने वाले तीसरे बल्लेबाज बन गए हैं। इससे पहले युवराज सिंह और Kieron Pollard T twenty internationals में छह बॉल पर छह छक्के लगा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा संस्मरण नाइफ का संबंध किस से है? नाइफ, आंसर राइट है ऑप्शन डी, सलमान रश्दी। 16 अप्रैल 2024 को मशहूर ब्रिटिश अमेरिकी लेखक सलमान रश्दी अपना संस्मरण नाइफ को जिन्होंने जारी किया। इसमें उन्होंने अगस्त 2022 को एक सार्वजनिक कार्यक्रम में छुरा घोंपने के भयावह अनुभव और उस घातक हमले से उबरने की उनकी यात्रा का वर्णन किया है अपने इस संस्मरण नाइफ के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुविधा पोर्टल किसने लॉन्च किया है? सुविधा पोर्टल इसको लॉन्च किया गया है चुनाव आयोग के द्वारा। सुविधा पोर्टल को सभी चुनावी अनुमतियों को संसाधित करने के लिए एकल खिड़की के लिए भारत निर्वाचन आयोग ने सुविधा पोर्टल नामक एक एप्लीकेशन लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने वर्ष 2023-24 में कितने किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण किया है? वर्ष 2023-24 में आंसर राइट इसका है बारह हजार तीन सौ उनचास किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्ग का निर्माण किया गया है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में बारह हज़ार तीन सौ उनचास किलोमीटर राष्ट्रीय राजमार्गों का निर्माण किया है, जो इतिहास में दूसरा सबसे बड़ा वर्ष में एक वर्ष में राष्ट्रीय राजमार्ग निर्माण का रिकॉर्ड रहा है। अगला क्वेश्चन है, लक्षद्वीप में शाखा खोलने वाला पहला निजी बैंक कौन सा बना है? लक्षद्वीप में आंसर राइट है H D F C bank. निजी ऋणदाता H D F C bank ने लक्षद्वीप में एक शाखा खोली है। इसके बाद यह केंद्र शासित प्रदेश में शाखा खोलने वाला पहला बैंक बन गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश का पहला ग्लास स्काई वॉक कहाँ प्रारंभ किया गया है? उत्तर प्रदेश का पहला glass sky walk, answer right है ऑप्शन ए चित्रकूट। उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने इको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए चित्रकूट के तुलसी झरने पर यूपी का पहला ग्लास स्काई वॉक प्रारंभ किया है। यूपी वन निगम ने चित्रकूट वन प्रभाग के मारकुंडी रेंज में झरने के ऊपर ग्लास स्काई वॉक ब्रिज बनाने का प्रस्ताव दिया है। नेक्स्ट, हाल ही में भारत ने किस देश में स्थित सितवे बंदरगाह के परिचालन अधिकार हासिल किए हैं? सितवे बंदरगाह ये किस देश में है? आंसर राइट है ऑप्शन सी म्यांमार। विदेश मंत्रालय ने म्यांमार के रखाइन प्रांत में कलादान नदी पर स्थित सितवे बंदरगाह के पूरे संचालन को संभालने के लिए इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। इस पर, इस प्रकार म्यांमार का सितवे बंदरगाह ईरान के साहिदी, शाहिद बेहिस्ती बंदरगाह चाबहार के बाद इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के नियंत्रण में आने वाला दूसरा अंतर्राष्ट्रीय बंदरगाह है। इससे पहले चाबहार बंदरगाह जो कि शाहिद बेहिस्ती बंदरगाह ईरान का है और अब सितवे बंदरगाह म्यांमार का संचालन आ गया है इंडिया पोर्ट्स ग्लोबल लिमिटेड के नियंत्रण में। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के किस अनुच्छेद के तहत जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों से मुक्त होने के अधिकार को मान्यता दी है? आंसर राइट है ऑप्शन डी अनुच्छेद चौदह व इक्कीस। पाँच अप्रैल 2024 को भारत के सर्वोच्च न्यायालय ने पहली बार जलवायु परिवर्तन के प्रतिकूल प्रभावों के खिलाफ अधिकार को मान्यता देते हुए कहा है कि ये जीवन और समानता के अधिकार के साथ जुड़ा हुआ है जो भारतीय संविधान में अंतर्निहित है। कोर्ट ने कहा है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद चौदह और अनुच्छेद इक्कीस इस अधिकार के महत्वपूर्ण स्रोत हैं। Next, Economist Intelligence Unit EIU की बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग 2024 में पहला स्थान किस देश का है? बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग 2024, इसमें पहला स्थान है सिंगापुर का। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट की बिजनेस एनवायरनमेंट रैंकिंग के अनुसार सिंगापुर, डेनमार्क और संयुक्त राज्य अमेरिका व्यापार करने के लिए विश्व में शीर्ष तीन स्थान पर हैं। पहले स्थान पर सिंगापुर है, दूसरे स्थान पर डेनमार्क है, तीसरे स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका है। नेक्स्ट, विश्व आर्थिक मंच ने वर्ष 2024 की यंग ग्लोबल लीडर्स कम्युनिटी में किस भारतीय अभिनेत्री को शामिल किया है? Answer right option A Bhumi Pednekar. विश्व आर्थिक मंच ने young global leaders community the class of 2024 के 20वें संस्करण की घोषणा की है। इस वर्ष सात भारतीयों को यंग ग्लोबल लीडर्स प्रोग्राम के लिए चुना गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, एटीपी रैंकिंग इतिहास में नंबर वन का स्थान हासिल करने वाले विश्व के सबसे उम्र दराज खिलाड़ी कौन बने हैं? एटीपी रैंकिंग 2023 की जो जारी की गई है उसमें पहला स्थान प्राप्त करने वाले सबसे उम्र दराज खिलाड़ी कौन बने हैं? वो बने हैं नोवाक जोकोविच। 24 बार के ग्रैंड स्लैम चैंपियन नोवाक जोकोविच ने एटीपी टूर पर रिकॉर्ड बनाना जारी रखा है और 419वें सप्ताह की शुरुआत विश्व नंबर एक के रूप में की और अपने विशाल रिकॉर्ड को आगे बढ़ाया। यानी एटीपी रैंकिंग जो 2023 की जारी की गई है इसमें पहले स्थान पर रहे और सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बने हैं। अगला क्वेश्चन, भारतीय निर्वाचन आयोग ने किसे यूथ आइकन नियुक्त किया है? यूथ आइकन, आंसर राइट है ऑप्शन सी, अभिनेता और सिंगर आयुष्मान खुराना। भारत के चुनाव आयोग ने आगामी लोकसभा चुनावों में युवाओं को अपने मताधिकार का प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित करने के लिए लोकप्रिय अभिनेता आयुष्मान खुराना को यूथ आइकन नामित किया है। इससे पहले अभिनेता राजकुमार राव को भी भारतीय चुनाव आयोग ने नेशनल यूथ आइकन नियुक्त किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व के पहले डाक टिकट कॉपर टिकट के 250वें स्थापना वर्ष का समारोह कहाँ आयोजित किया गया है? कॉपर टिकट, आंसर राइट है ऑप्शन ए बिहार। पटना बिहार के जीपीओ विश्व के पहले डाक टिकट कॉपर टिकट के लॉन्च के 250वें वर्ष का जश्न मनाया है। यह डाक टिकट पटना से जारी किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दस हजार मेगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता हासिल करने वाली पहली देसी कंपनी कौन सी है? दस हजार मेगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता हासिल करने वाली ये कंपनी है, ऑप्शन ए राइट है, Adani green energy limited. Adani green energy limited अपने परिचालन पोर्टफोलियो में दस हजार मेगावाट की नवीकरणीय ऊर्जा क्षमता को पार करने वाली भारत की पहली कंपनी बनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नाटो ने अपने 75 वर्ष पूर्ण होने का हाल ही में एनिवर्सरी कहाँ पर मनाई थी? आंसर राइट है option A Brussels. Important fact देखते हैं, उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन के महासचिव जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने यूरोप और उत्तरी अमेरिका में सामूहिक रक्षा के 75 वर्ष पूर्ण होने का समारोह नाटो के मुख्यालय ब्रुसेल्स बेल्जियम में आयोजित किया था। 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को यूएसए के वाशिंगटन में गठबंधन की स्थापना संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा जी टू जी समझौते का संबंध किन देशों से है? आंसर है ऑप्शन बी इजराइल।
विदेश मंत्रालय के आधिकारिक प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने घोषणा की है कि हरियाणा और उत्तर प्रदेश से चौंसठ भारतीय कामगारों को पहला जत्था सरकार से सरकारी समझौते के तहत इसराइल के लिए रवाना किया जाएगा, जो कि जी टू जी समझौते के अंतर्गत होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय समुद्री दिवस कब मनाया गया है? नेशनल मैरीटाइम डे 2024 कब मनाया गया था? आंसर राइट है इसका ऑप्शन सी, 5 अप्रैल को मनाया गया है राष्ट्रीय समुद्री दिवस। बंदरगाह, जहाजरानी और जलमार्ग मंत्रालय भारत के प्रत्येक वर्ष 5 अप्रैल को राष्ट्रीय समुद्री दिवस के रूप में मनाता है। राष्ट्रीय समुद्र दिवस 2024 की थीम भविष्य को नेविगेट करना यानी सुरक्षा पहले है। इंग्लिश में हो जाएगा इसका navigating the future, safety first. Next question, हाल ही में चर्चा में रहा अफार ट्रायंगल का संबंध किस महाद्वीप से है? Afar triangle, right answer option A, Africa. भूवैज्ञानिक निष्कर्षों के अनुसार अफ्रीका के अफार ट्रायंगल में आगामी 5 से 10 मिलियन वर्षों में एक नए महासागर की उत्पत्ति यहाँ पर हो सकती है। यह अफार ट्रायंगल है जो कि अफ्रीका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व बैंक के अनुसार वर्ष 2024 में भारत की अर्थव्यवस्था की वृद्धि दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? वर्ष 2024 में आंसर राइट है ऑप्शन सी, 7.5%। विश्व बैंक ने दक्षिण एशिया विकास अपडेट रिपोर्ट में बताया है कि 2024 में भारतीय अर्थव्यवस्था 7.5% की दर से बढ़ने का अनुमान रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसोचैम के अध्यक्ष पद पर किसे नियुक्त किया गया है? एसोचैम के नए प्रेसिडेंट कौन बने हैं? आंसर राइट है ऑप्शन ए हो जाएगा इसका Sanjay Nair. Sovereign investment fund के चेयरमैन संजय नायर ने 2024-25 के लिए उद्योग मंडल एसोचैम के अध्यक्ष का पदभार संभाला है। Chairman Sanjay Nair. Next question, भारतीय वायुसेना ने 10 दिवसीय मेगा अभ्यास का आयोजन किया है, उसका क्या नाम है? ऑप्शन सी राइट है, गगन शक्ति 2024। 1 से लेकर 10 अप्रैल 2024 तक भारतीय वायुसेना ने गगन शक्ति 2024 अभ्यास के दौरान यहाँ पर उच्च ऑक्टेन ऑपरेशन करने की अपनी ताकत और क्षमता का प्रदर्शन किया था। इस अभ्यास का नाम रखा गया है गगन शक्ति 2024। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में चर्चा में रहा 100 अरब डॉलर के एआई सुपर कंप्यूटर स्टारगेट का संबंध किससे है? स्टारगेट एआई सुपर कंप्यूटर, इसका संबंध है ऑप्शन डी राइट है, जिसके अंदर माइक्रोसॉफ्ट और चैट जीपीटी दोनों से इसका संबंध है। Stargate AI super computer. Microsoft और चैट जीपीटी निर्माता ओपन एआई ने डेटा सेंटर प्रोजेक्ट पर सहयोग कर रहे हैं, जिसकी लागत संभावित रूप से 100 बिलियन डॉलर से अधिक है। इस परियोजना का लक्ष्य स्टारगेट नामक एक कृत्रिम बुद्धिमत्ता सुपर कंप्यूटर यानी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सुपर कंप्यूटर को विकसित करना है।
अगला क्वेश्चन है, आरबीआई ने अपने नब्बे वर्ष में प्रवेश किया है। आरबीआई की स्थापना की सिफारिश किस कमीशन ने के द्वारा की गई थी? ऑप्शन ए राइट है, हिल्टन यंग रॉयल कमीशन। एक अप्रैल 2024 को भारत की केंद्रीय बैंकिंग संस्था भारतीय रिजर्व बैंक ने अपने नब्बे वर्ष में प्रवेश किया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने मुंबई महाराष्ट्र में भारतीय रिजर्व बैंक के नब्बे वर्ष पूर्ण होने के अवसर पर आयोजित कार्यक्रम उद्घाटन समारोह को संबोधित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली एआई आधारित फिल्म कौन सी है? Answer right option D, Aira. Bharat की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस विषय पर बनी पहली हिंदी फिल्म इरा का महाराष्ट्र के मुंबई में ट्रेलर और उसका गाना जो लॉन्च किया गया था, ये भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फिल्म होगी Ira. Next question, green Nobel पुरस्कार 2024 किसे दिया गया है? ग्रीन नोबेल प्राइज 2024 किसको दिया गया है? ऑप्शन राइट है और डी आलोक शुक्ला। छत्तीसगढ़ के पर्यावरणविद हैं आलोक शुक्ला, जिनको कि गोल्डमैन एनवायरमेंटल पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है। हसदेव अरण्य बचाओ संघर्ष समिति के संयोजक आलोक शुक्ला को यह पुरस्कार अमेरिका के सैन फ्रांसिस्को में 29 अप्रैल को आयोजित कार्यक्रम में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने किस देश को भारत में ही निर्मित ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल निर्यात की है? आंसर राइट है ऑप्शन डी फिलीपींस। भारत ने पहली बार देश में निर्मित ब्रह्मोस सुपरसोनिक मिसाइल फिलीपींस को निर्यात की है। इसके तहत भारत ने फिलीपींस को ब्रह्मोस सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल्स की पहली खेप 19 अप्रैल 2024 को सौंप दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जारी किया गया विश्व साइबर क्राइम इंडेक्स यानी कि वर्ल्ड साइबर क्राइम इंडेक्स 2024 में पहले स्थान पर कौन सा देश है? राइट आंसर है ऑप्शन ए रूस। हाल ही में P L O S one general की रिपोर्ट जारी की है, जिसमें विश्व साइबर क्राइम सूचकांक जारी किया गया है, जिसमें पहले स्थान पर रूस है और भारत का स्थान है दसवां। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिम एशिया के किस देश में पहली बार हिंदी रेडियो का प्रसारण शुरू किया गया है? Right answer option A Kuwait. पश्चिम एशिया के कुवैत में पहली बार हिंदी रेडियो का प्रसारण शुरू किया गया है। ये प्रसारण प्रत्येक रविवार को आयोजित किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली बहुउद्देशीय हरित हाइड्रोजन पायलट परियोजना का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? India first multipurpose green hydrogen pilot project कहाँ पर इसका उद्घाटन किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन डी हिमाचल प्रदेश। भारत के पहले बहुउद्देशीय जिसमें संयुक्त ताप एवं बिजली ग्रीन हाइड्रोजन पायलट प्रोजेक्ट का उद्घाटन Nathpa Jhakri hydro power station में 24 अप्रैल 2024 को किया गया था हिमाचल प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने अंगारा ए फाइव रॉकेट को सफलतापूर्वक लॉन्च किया है? राइट आंसर है रूस। रूस ने पहली बार अपने अंगारा ए फाइव अंतरिक्ष रॉकेट का सफल परीक्षण किया है। अंगारा ए फाइव का यह लॉन्च परीक्षण रूस के सुदूर पूर्व में स्थित बोस्तोचन कॉस्मोड्रोम से 11 अप्रैल 2024 को किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा विश्व में सर्वाधिक व्यस्ततम हवाई अड्डों में शामिल हुआ है? ऑप्शन ए राइट है, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, नई Delhi. Airport council international world के द्वारा विश्व के व्यस्ततम हवाई अड्डों की सूची 15 अप्रैल 2024 को जारी की गई है। विश्व के व्यस्ततम हवाई अड्डों की इस सूची में दिल्ली का इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट दसवें स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कुश्ती के खेल में पेरिस ओलंपिक कोटा किसने हासिल किया है? कुश्ती के खेल के लिए ऑप्शन डी राइट है, यानी उपयुक्त सभी, जिसमें विनेश फोगाट, अंशु मलिक और रितिका हुड्डा तीनों ही कुश्ती में पेरिस ओलंपिक कोटा हासिल किया है। नेक्स्ट, पेरिस ओलंपिक जूरी सदस्य में शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? पेरिस ओलंपिक की जूरी जो सदस्य का कमेटी होती है, इसमें शामिल होने वाली पहली भारतीय महिला बनी है बिल्किस मीर। भारतीय वाटर स्पोर्ट्स खिलाड़ी जम्मू कश्मीर की बिल्किस मीर इस वर्ष के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक में जूरी सदस्य के रूप में भारत का प्रतिनिधित्व करने वाली भारत की पहली महिला बनी है बिल्किस मीर। नेक्स्ट, हाल ही में एक प्रकाशित पुस्तक है just a mercenary notes from my life and career के लेखक कौन है? आंसर राइट है बी, डी सुब्बाराव। भारत के पूर्व रिजर्व बैंक के गवर्नर हैं डी सुब्बाराव। रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्नर डी सुब्बाराव की पुस्तक हाल ही में प्रकाशित हुई है। पुस्तक का नाम है just a mercenary notes from my life and career. Next, चीन ने किस स्पेसक्राफ्ट द्वारा तीन अंतरिक्ष यात्रियों को अपने तियांगोंग स्पेस स्टेशन पर भेजा है? उस स्पेसक्राफ्ट का क्या नाम है? आंसर राइट है ऑप्शन ए, शेनझाओ 18। चीन ने अपने स्पेसक्राफ्ट शेनझाओ 18 से तीन अंतरिक्ष यात्रियों को अपने तियांगोंग स्पेस स्टेशन पर भेजा है हाल ही में, तो अप्रैल 2024 में। नेक्स्ट, डीआरडीओ ने ओडिशा के तट पर किस अत्यधिक कम दूरी की वायु रक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया है? उसका नाम क्या है? राइट आंसर ऑप्शन डी है, इस प्रणाली का नाम है वशोराद। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन यानी डीआरडीओ ने अत्यधिक कम दूरी की वायु रक्षा प्रणाली वशोराड्स का ओडिशा के तट पर चांदीपुर स्थित एकीकृत परीक्षण रेंज से सफलतापूर्वक परीक्षण किया है।
अगला क्वेश्चन है, आईएनएस जटायु का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? आईएनएस जटायु इसको कहाँ पर कमीशन किया गया है? आंसर राइट है ऑप्शन यहाँ पर बी, लक्षद्वीप। लक्षद्वीप के मिनिकॉय में नौसेना स्टाफ के प्रमुख थे तत्कालीन एडमिरल आर हरिकुमार की उपस्थिति में आईएनएस जटायु को कमीशन किया गया है। यह रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण लक्षद्वीप द्वीप समूह में सुरक्षा बुनियादी ढांचे को बढ़ाएगा। वर्तमान में नौसेना के प्रमुख हैं एडमिरल दिनेश कुमार त्रिपाठी। नेक्स्ट, हाल ही में केंद्र के भारत म्यांमार सीमा पर बाड़ लगाने और एफएमआर को निरस्त करने के खिलाफ किसने प्रस्ताव पारित किया है? ऑप्शन डी राइट है, जिसके अंदर नागालैंड और मिजोरम दोनों ने ही इसके खिलाफ अपना प्रस्ताव पारित किया है। नागालैंड विधानसभा ने भारत म्यांमार सीमा पर बाड़ लगाने और म्यांमार के साथ फ्री मूवमेंट रिजीम यानी एफएमआर समझौते को निरस्त निलंबित करने के केंद्र सरकार के फैसले के खिलाफ सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव अपनाया है। मिजोरम के बाद नागालैंड एफएमआर को खत्म करने का विरोध करने वाला दूसरा राज्य बना है, मिजोरम और नागालैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन कहां पर किया गया? India first national dolphin research centre inaugurated कहां पर किया गया इसका उद्घाटन? Right answer option B, Bihar, Patna. Bihar के सीएम नीतीश कुमार ने पटना के ज्ञान भवन में भारत और एशिया के पहले राष्ट्रीय डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट, हाल ही में किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस के द्वारा पशु तस्करी को रोकने के लिए ऑपरेशन कामधेनु प्रारंभ किया गया है? ऑपरेशन कामधेनु। राइट आंसर है ऑप्शन ए, जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर में पुलिस ने जम्मू, सांबा और कठुआ पुलिस रेंज में पशु तस्करी के बड़े पैमाने पर समस्या को रोकने के लिए ऑपरेशन कामधेनु शुरू किया है। नेक्स्ट, गृह मंत्रालय के द्वारा 17 सितंबर को किसका स्वाधीनता दिवस घोषित किया है? 17 सितंबर को। ऑप्शन ए राइट है, हैदराबाद। गृह मंत्रालय ने 17 सितंबर को हैदराबाद स्वाधीनता दिवस के रूप में अधिसूचित किया है। 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत की आज़ादी के 13 महीनों के बाद ऑपरेशन पोलो नामक पुलिस कार्रवाई के बाद हैदराबाद को 17 सितंबर को निजाम के शासन से मुक्ति दिलाई गई थी। तो 17 सितंबर को हैदराबाद का स्वाधीनता दिवस के रूप में अब मनाया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में एक शक्तिशाली ज्वालामुखी विस्फोट के बाद चर्चा में रहे रैकजेंस प्रायद्वीप का संबंध किस देश से है? रैकजेंस रैकजेंस प्रायद्वीप। आंसर राइट है ऑप्शन ए, आइसलैंड।
आइसलैंड के रेकजेंस प्रायद्वीप में एक बार फिर से ज्वालामुखी यहाँ पर विस्फोट हुआ था। नेक्स्ट, ऑल इंडिया रेडियो की महानिदेशक कौन बनी है? ऑल इंडिया रेडियो महानिदेशक, राइट आंसर ऑप्शन बी है Mausami Chakraborty. All India Radio के महानिदेशक पद पर मौसमी चक्रवर्ती ने वसुधा गुप्ता की जगह ली है। मौसमी चक्रवर्ती उन्नीस सौ इक्यानवे बैच की भारतीय सूचना सेवा अधिकारी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे मूल्य स्थिरीकरण कोष के तहत लाने की घोषणा की है? आंसर राइट है ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, इसमें चावल और गेहूं दोनों को ही यहाँ पर मूल्य स्थिरीकरण कोष के तहत लाने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट, पृथ्वी के सबसे दूरस्थ बिंदु नेमो पॉइंट तक पहुंचने वाले पहले व्यक्ति कौन बने हैं? नेमो पॉइंट तक। आंसर राइट है option A Chris Brown. Britain के क्रिस ब्राउन प्रशांत महासागर में दुर्गम समुद्री ध्रुव पॉइंट नीमो तक पहुंचने वाले इतिहास के पहले व्यक्ति बने हैं। पॉइंट नीमो न्यूजीलैंड के पूर्व में दक्षिण प्रशांत महासागर में स्थित है। नेक्स्ट, हाल ही में किशोरियों में एनीमिया की कमी को नियंत्रित करने के लिए मिशन उत्कर्ष पहल किस मंत्रालय ने लॉन्च की है? ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, जिसमें महिला एवं बाल विकास मंत्रालय एवं आयुष मंत्रालय दोनों की संयुक्त पहल है मिशन उत्कर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, बारहवीं बार राष्ट्रीय महिला कैरम का खिताब किसने जीता है? आंसर राइट है रश्मि कुमारी। मध्य प्रदेश कैरम एसोसिएशन के द्वारा इक्यावनवीं राष्ट्रीय कैरम चैंपियनशिप के महिला फाइनल में रश्मि कुमारी ने तीन बार की विश्व चैंपियन नागा ज्योति को हराया है। वर्तमान में रश्मि कुमारी तेल और प्राकृतिक गैस निगम में मुख्य प्रबंधक के रूप में कार्यरत हैं रश्मि कुमारी। नेक्स्ट, विश्व हीमोफीलिया दिवस 2024 कब मनाया गया है? वर्ल्ड हेमोफीलिया डे 2024 कब मनाया गया है? ये मनाया गया है 17 अप्रैल को। प्रत्येक वर्ष 17 अप्रैल को विश्व हेमोफीलिया दिवस मनाया जाता है। वर्ष 2024 की थीम रखी गई है सभी के लिए समान पहुंच, सभी रक्तस्राव विकारों को पहचाना, यानी कि equitable access to all, recognising all bleeding disorders. ठीक दोस्तों, ये हमारे थे पीडी के जून 2024 संस्करण के टॉप इंपॉर्टेंट हंड्रेड MCQs का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को जरूर लाइक करें, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चैनल को चैनल पर नए हैं तो पीडीएफ का लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन मिलेगा, वहाँ जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें, जहाँ सारे पीडीएफ्स लिंक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अवेलेबल रहती है। इसके अलावा पीडीएफ परचेज स्टोर हमारा इंस्टा मोजो पर, वहाँ जाकर आप किसी भी पीडीएफ को कभी भी जाके परचेज कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं एक नए वीडियो में। धन्यवाद।